जी नमस्ते मेरा नाम प्रगती धीरसीना है और ये मेरी पहली भोष्पुरी फिल्म है प्रोडक्शन के छेत्र में पहले बार मैं आई हूँ और शिर्वात भोष्पुरी पिच्टर से कर रही हूँ तो आप सब दर्शकों का प्यार चाहिए आशिर्वार चाहिए जी एक तो टीनेजर स्टोरी है ये चीज़ को सबसे अची लगी ये काम बाते टीनेजर लो स्टोरी हिंडी में भी काफी बनी है लेकिन भोष्पुरी में मैं चाहती थी एक बहुती मासूम्यास से बरी कोई कहानी मिले लोग को देखने को मिले एक फ्रेश फेसिस मिले और सही जो की बात है कि मुझे इतने प्यारे प्यारे चेहरे मिल गए जोया और भारत जैसे सो मेरा सोचा की ज़रूर ये बनानी ही चाहिए अभी तक जो लोगों ने दिखाया वो लोगों ने देखा हम अच्छा दिखा रहे है तो अच्छा देखेंगे अपने अप टेस्ट चेंज होता है तेस्ट कोई फिक्स नहीं रहता है, हमेशे ज़रूरी नहीं है कि हमको नम्की नहीं पसंद आए या मीठा ही पसंद आए, सारे फ्लेवर्स चाहिए रहते हैं, तो यह पूरी फ्लेवर से भड़ी हुई पिक्षर है जरूरी नहीं होता है, दर्शक में हर उमर के लोग होते हैं, और हर तरह के लोग होते हैं, कोई लेवल नहीं होता है यदि हम ऐसी साफसूपी पिच्चर बनाते हैं या फैमिली मुवी बनाते हैं तो जादा से जादा दर्शक मिलेंगे, मुझे ऐसा लगता है ने तो चोरी छूपे, यदि फैमिली वाले देखना भी चाहते हैं तो घर में पारेटर सीरीज लेके देखेंगे यदि हम अच्छी पिच्चर बनाते हैं तो खेटर तक पहुचेंगे, महिलाओ को बच्चों को भी जाने में शरम नहीं आएगी जैसे जो मुख्य किरदार है वो जोया और बारत के आगे पीछे घूमते हैं साथ में इनके माताफिता के रोल में जो है वो माया रादो जी है जो बहुत ही जानी में आनी अभी नेत्री है और उसके बाद अरोरा जी है अनूप अरोरा जी और पांडे जी है यह सारे फेमस कलाकार हैं जो अभी तक लोग देखते आये उनको एक अलग रूप में आते हैं बादो ने अभी तो शुरू हो यह बोलना है कि आधी हो बहुत है कि अ मैं अजी फिल्म की शुरू हो चुकी है और पुटे जो शोब के साथ हुई है और दर सेब़ को बस यह कहती हूं कि एक बो मैंने और इंतजार कीजिए बहुत ही अच्छा तेस्ट उनको मिलने वाला है आखों के ररिये वो दिल में उतरने वाला है कि अच्छा नाम है जिनका नाम है जिने विहारी जी उनके गाने हर को ही जानता है हर को जुन बनाना चाहता है वही हमारे है और लगवक साथ से आठ गाने तो अभी तक हो चुके हैं लेकिन एडिशनल चैद एक और गाना आएगा कि अभी जैसल नमस्तार मेरा और अर्याना से हैं भी जैसा कि आप जब लोग ऐते हैं कि वोज पूरी में वालगरिटी दिखाए जाती है तो वहां पर भी अभी अच्छी पिच्छस बनने लगी आएै अच्छी पिच्छ को देखकर वहां पर जब भी हमें नाम चुने को मिला और ब्रजी से कॉंटेक्ट हुआ मेरा मैं बेसिकली सोचल इंसर हूँ मैं अब भी अपना सोचल मीडिया अपना वीडियो बनाता हूं जिसके गुरूब ब्रजी से मेरा कॉंटेक्ट हुआ था और उसके बाद पर ओडिशन हुआ एक छोटा सा और मैंने ब्रजी ने फिर साट कर वाया कर रहा हूं और अच्छे प्रेक्टिस कर रहा हूं स्क्रिप्ट रात को याद करता हूं और मैं अखले दिन कर रहा हूं अभी तो ऐसे ही चल रहा है हे लोड़की जो है में और बहुत पसंद लगा है तो माइ वैं जो मीरी मा है उनको पता है हुआ शुट मेरे सुट मजा ले रही है और मुझा मजा को डा है तो उसमें मां बोलता हूं अच्छा से समझाते हैं और बोश्पुरी मुझे बहुत अठक वही सिखा रहे हैं और अच्छा चाज़ा है तो मुझे भी मज़ा आ रहा है काम करने में जैसा कि आपको भी मालूग है मेरा बिस पहला पिछर है और अच्छा काम करता हूं और अच्छा काम करता है तो मलत काम करती है dif करने में जैसा क्याना है को अटर फ्री सीन के अच्छा के अ अब भी मेरा इंटरा स्टार्ट हुआ था इसके अंदर तो मुझे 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 मिला तो मैं इसमें करने के लिए आया है तो यह पिल्म करना टॉफ है उससे काफी टॉफ है क्योंकि वो जासा कि प्रोडक्षण वो मेरी प्रोडक्षण है उसमें camera man मेरा है, मेरी script है , मैं ही hero हूह हूँ। मैं ही सब काम करता हूं तो मुझे easy लगता है और चलता है रहाम है पर यह ओर किसी और की प्रोडक्षण में आप हेो और कुई डारेक्टर है जो काफी कर रहा है तो इसमें थोड़ा ये टफ है उससे टफ है जो भी एक पेसिलिटी होनी चाहिए अब आटेस्ट को वो बिल्कुल सब वो करवा रहे हैं गुर्वाय को भी काफी अच्छा एक्स्पीरियंस है पहले से बोस्कुरी में लगावे लुजब लेपिस्टिक तो गूजब लगावे लुजब लेपिस्टिक हीले लाया राटेस्टिक जीला टोपला तोपला जुच्छ में वहरे हैं कि लोग नहीं जब हम अलग जो भोचपुरी नहीं जानते हैं वो कलाकार जब इसमें आते हैं उनका जब इंटरस्ट प्रियर्ट होता है तब हमको एक अलग मौब भी मिलता है बाहर के ऐसे लोग जिसे हम लोग कई बार देखते हैं कि साउथ इंडियन मुवीज जो भाशा महीं जानते हैं वो भी देखना चाहते हैं तो मैं यह चाहती हूँ कि भोचपुरी जो भाशा है वो सिर्फ एक विशेश जगे में ही सिमितना रहें वो और जादा लोगों में प्रसिद्ध हो जैसे हम लोग दूसरी भाशाओं को पसं अब इस फिल्म इंडस्ट्री में यह मेरी फर्स्ट मूवी है और इडिवो नहीं होते तो शायद हम प्रॉडक्शन का सोचते भी नहीं क्योंकि हमें तो कुछ भी जानकारी नहीं है नो कुछ भी नॉलेज नहीं है छोटी से छोटी चीज वो रहें सुम्जाते हैं और बस उन्हीं के उपर हमने पूरी फिक्चर की बागदोर उन्हीं कोई सोप रखी है और उन्हों वही सब को चरेंज कर लिए परवरी फर्स्ट वीक या सेकंड वीक कोशिश कर रहे है वेलेंटेंड डे पे प्रेमी जोडों को एक गिफ्ट मिल जाए इस पिच्चर के माध्यां से की सब साथ में मिलके पिच्चर देखने जा है कि दूआ है यह हमारे साथ चोया खांगी है और यह फिल्म बन रही है टीनेजर लव स्टूरी अब मुझे लग रहा है कि प्रगति की और जा रही है तो कि इस फिल्म की निर्मात्री जें उनका ही नाम प्रगति धीरत सिन्हा है तो अब लगड़ा है कि भोजपूरी प्रगति पे रहे गए है कि जिस्क इसलिए नहीं है कि किसी जमाने में अमिताथ बच्चन, राजे, स्थन्हा सब नए ही थे और साले लोगे स्टार बने और उसी तरह से भोजपूरी में भी पवंजी हैं, खेसारी जी हैं, सब तभी नए ही थे, इवेन आपके निरहू जी नए ही थे वो नया ही तो पुराना होता है और वही बात में सितारा बन जाता है तो लोग उसको स्टार बोलने लगते हैं और अभी तक यही रट लगाते हैं, जबकि हमारे सिंगर्स जो एक्टर बने वो भी अच्छी एक्टिंग करते हैं, लेकिन पता नहीं सारे ओडियंस को एक विम्जिकल जी दिमाग में फिट है, यह सब तो सिंगर्स हैं, एक्टिंग अच्छा नहीं करते हैं तो मैंने कहा कि भाई एक्टर को ही लो, जो एक्टिंग अच्छा कर सके, और सिंगर्स के लिए तो सिंगर्स हैं, हमारे इंडेस्टी में सब एक से एक सिंगर्स हैं, भोजपुरी में भी और हिंदी में तो फैर है ही, तो इसलिए हमने कहा कि एक्टर को लिया जाए, ताकि बोशपुरी वालों को कोई नया कुछ देखने से मिले और परी कुछी हो रही है कि हमारा लड़का वो भारत पर इसमें हिरो है भारत गांधी और ये जोया दोनों अच्छा काम कर रहे हैं दोनों तो तरह different कर रहे हैं भोशपुरी होते हुए विद्वरा सा भोशपुरी से कि सबसे पहले हमारा सेलेक्षन ने यह होता है कि कहा गया है न कि जहां चाह वहां रहा तो किसी की चाही नहीं रहेगी यह उसको हम जबर्दस्ती अक्टर बना चाहेंगे तो बनेगा नहीं तो एक पर इन लोगों की चाह थी और दूसरा सब अपने-पने पिल्ड में पुछ यूट्यूबर है और यूट्यूबब वहां का और बहुत अच्छा नाम किया है काम कर रहा है जिसने भी इसके सौंग आए हैं यह आए हैं सारे लोग पसंद की हैं लाखों के दर्सक्त हैं और जोया भी है तो स्वीज वेरी डिवोटेड ये करीब अभी जो दिख रही है यह पांच साथ किलो ज्यादा से तो मैंने पहले जाच के लिए का कि भी यह पांच किलो ज़रा वेट घंप करो और मुझे बड़ा अस्चर लगा कि बहुत कम दिनों में यह घंप फित होके आई कती है कि अप्टेशी लग दिख रही है तो जिसको इतनी डिवोशन होगी तो ए अब बाकित को दांस मस्कुर होएंगे सारे लोग तांस कराएंगे और लगास करके कहा गया है कि खुदा जब हुसन देता है नजाकत आही जाती है जब लग की सुन्दर है तो जो कुछ करेगी सब सुन्दर ही दिखेगा कि अधिए तो मुझे आदत पर गई है और लोग इस बारे में जानते भी है मेरी पहली भुझपुनी में केरला की लगी कुल गया और सब लोग बड़ा अश्रत कर रहती कि यारी केरला की लगी के लिए कि फिल्म बनाईंगे अब मैंने क्या फिल्म बनाई होगी कि उसके आ तो इसलिए मुझे आदत पर गई है नयों को ही इसके करना उसमें क्या होता है कि टाइम का यह दाता है ज्यादा कॉंस्टेंट नहीं जाता है बना आतिस आप भागते हैं यहां आदे गंते एक और देंगे फिर कहेंगे मुझे ओधर जाना है यह फिल्म करनी है तो वो काम क जादा उनका ध्यान इसकी में रहता है कि अभी स्विंग से निकल के किदर भाग के जाना है तो मैं शुरू से प्रेफर करता हूं कि भागने वाले कलकार क्या काम करें तो इसकी बात होती है कि कई लोग ऐसे भी होते हैं कि अब जैसे मालिया है सिष्टर का रोल करना है लेक आगए अब जिल में बहन को करिएगा को कहीं से वह बहन दिखेगी नहीं और भाई भी नहीं दिखेगा तो कई ऐसी बाते हैं जिसके करन में ना लोगों को प्रेफर किया हूं अब तक जिनकों भी लिजा हों तो भगवान दिज़्ा की वही सब एस्टार बनते गया है वही उन्हीं लोगों की तरकी स्कारण मैं भी एक लोकेसा तरकी किया हूँ और आज तक यहां हूँ अपलों के सामना हूँ लोकेशन सारे अच्छे हैं हमारे और खास करके इसमें प्रोडुसर का भी बहुत यह है कि जिस मकान को अप्रेसे में भी किया जा सकता था लेकिन क्योंकि करेक्टर रीच है तो सारे रीच लोकेशन को इन्होंने भी उप्रिक किया जब प्रेमेंट उसका ज़्यादा है तो यह सब चीजों के कारण लोकेशन तो आकल फिल्म में ग्लॉसिनेस बहुत ज़री है क्योंकि अब वो जमाना भी नहीं है पिल्कुल की वो कद्यू का लग्षी और जहां सा यह सब चाहिए तो लोगों को बहुत पसंद आएगा इसा नहीं है वरी बिलॉसिनेस आई है लाइट श्टाइल भी बता है भोश्पूरी टाले की सब नहीं रही है हा, और यही कारानी की मैंने अभी इंग्लिज में टाइटल रख्ता है श्याअसताप, सवसकत में पिर्म भड़ों हंदी में हाई। फुरी फिल्म की लावत पना रिव इनुन परिज , तो फिल्म का नाम था लब इंग्लिज में टाइटल नाम है। तो भोच्पुरी असका पता साथ कल की हो गई, तो अब इतना पिछे क्यों रहे जो कि जो भी तीनेजर लगुष्पुरी उना करता है। अला कि कभी तो भी कुछ पता है, यह हमारे भुच्पुरी वाले मिमेर को मुझ्पे बोलते हैं तो भुजा उसमें तीन हीरो है ना, तीन हीरो है ना, अब तो एक आध है तो, लेकिन वो भी अब उनको जानकारी दी जाएजी। मैंने समझाया बैठा के कि देखो टीनेजर का मतलब होता है, कि 14, 14, 15, 15, 17, 18, 19 तो यह सब में चुकी टीन लगा है, इसलिए 13 से 19 वरस के लिर्के लिक्नियों को टीनेजर कहा जाता है। तो कहा, अरे भाईया इस हम जन्यों नहीं कर रहते हैं, को चलो अब यह सुन से लोखे जानूंगे। बिल्कुल इसमें जो टीनेजर होंगे, उनको ज़रूर्ट आम मिलेगा। सबसे पहले में देखने वाले सारे ज़रूर्टों को दूया के तरफ के नमस्कार, और आप लोख कैसे हैं। मुझे वो फूरी बहुत अच्छी क्याती है, रोडाउट। और मुझे यह फिल्म सबसे पहले में पैसे मिली थी। एक इन था, मैं गई थी वहाँ पे, तो सर मुझे थी वहाँ से, बात कोड़ी सी बढ़ी। इसके बात से सर पते नहीं क्या देखने हैं मेरे अंदर, अब बता नहीं सकते। लेकिन तो अच्छा लगा होगा, कुछ तो इनको ऐसा लगा होगा कि हाँ यह लड़की कुछ कर सकती है, या आगे बढ़ सकती है। तो मुझे यह लिए और मुझे बहुत लगती हूं कि सोमा सर कि आप मुझे यह चांस दिये। और मैं सबसे पहले यह बोलना चाहूंगे कि मुझे आख भी लोग का बहुत सारा प्यार चाहिए क्योंकि मेरी फर्स्ट मोवी है और सब्सक्राइब मुझे लॉंच कर जा है तो आप मुझे इतना प्यार दो इस तर मुझे सिकेंड मोवी भी हुए अच्छे जी कि घृऋंट reckon मेरी आओं भी यार चाहिक भी है कि एक है आओंट। जासे कि हमेजा डित्रें राती मैं रहती हूं कि सी अघाव नहीं देती हूं कि अपने कि आपने वोला कि कौन सी मोवी आपने दोखी है मैं लगबब सारी मोवी देखें और मैं पहुंच इसी बहुत पफल करती हूं अभी कुछ दिन पहले मैंने एक उनके साथ कोची सी किलिक भी की थी बहुत अच्छी रही उनके साथ में और मैं उन्हें बहुत पसंद करती हूं कि इसारी जी को भी बहुत पसंद करती हूं अभी को वह विक बॉस में गहे हैं दुआ करती हूँ कि उटके चांग चार लग जाने जो भी है वो तो पहले सउस्टार है। इसके बउड़ी मैं दुआ करती हूँ . वह नर्जा है वहाँ . दूसरी बात कि मैं इतना अच्छा काम करने की पोसिस कर रहे हैं, कि जैसे कि उन्होग के साथ टो रोल मुझे नहीं मिलेगा जीज से कि उन्होंग के साथ वो बढ़ी-बड़ा कि लोग देखके बोले कि यहां इसको भी एक चांच मिलना जाएए हमारे डारेक्टर सर जो हमारे साथ में बैठे हैं कि अंगारे खेर जो हमारे डारेक्टर संथि आया konst principle में काम नेगारे लेकिन वो भी बहुत सपोट करें। आप लोग तो भी बहुत सपोड़्ट में और आप लोग की बहुत सपोर्टी करें। मैं नोब पहले तो बीग देखती थी। मैं फेलने उपना फोकस नहीं करती थी दीजय सबसे, मिसारी आप लोग हुआ हैं तब से मैं रोज देखती हूं। आप देखने लगा हुआ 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 है कि उसमें हिंदी के बहुत सारे एक्टर काये थे पर एक्टर से लेकिन दो तीन पार में देखा जैसे पुडवसी घुलकिया जो हमारी पिल्म पिल्म शास रानी बहु नफ रानी तो तब देखा फिर इन नौट से सारी जिगे हैं तो देखना शुरू किया हूँ क्योंकि यह भी बड़ी मेहनत से लिकारे बहुत नीचे से बहुत उपर आये हैं और जो वह भी स्विकारते हैं इस बात को कि मामदी शादी भी आन्स करते करते हैं आज में आज यह देखार बंजा है तो जब भी कोई इस तरह की सफलता होती तो कि आज में बड़ा इसके गौर करता हूं कि कोई आज में पर खाक बात तो हो जाती है तो तब से मैं थोड़ा कभी बिश्विक के देखा रबता हूं कि और मैं जुआ करता हूं कि वह विनर रहें और कोई नो कोई अवाड लेके आज़ें जाते जाते हैं आप सभी लोगों से निरेदन करना चाहूंगी कि आप लोग सारे लोग के सारे की कोई गिल से सपोर्ट कीजिए कि ये बहुत माइने रखता है कि बहुत लोग बोलते कि वोच्पूरी ऐसा है वैसा है तो हम लोग अपने पे कलंक ना लगने दे और उनको ब हसना पुराणा सा है मतलब पेता का क्रेदार है इसमें भी और यह अच्छी बात है कि नए हीरों के साथ हो मैं एक पिता के रोल में आता हूं और अच्छा लगता है उनका वीडियो देखा है मैंने जो हमारे हीरों साव हैं बहुत से वीडियो हैं युट्यूब पर और मैं प्रभावित वाएं उनके काम को देख के तो मेरी शुब कामना हैं जोया जी के बारे में मैं बहुत जानता नहीं हूँ बाकी बिल जुल के बात करके बहुत अच्छा लगा और उनको भी शुब कामना है प्रस्तर मेरे बहुत ही सीनियर निर्देशक हैं राष्टी पुदसका करने का बहुत अच्छा अनभाव रहता है उनकी पिछली फिल्म काजल में भी मैं था यह पिरदार मेरा थोड़ा थोड़ा ग्रेशेड लिये हुए है जैसा कि बहुत सी पिछली फिल्मों में मैं कर चुका हूँ और अच्छी बात यह कि वो सारी फिल्में पिछली चली है अच्छी तो उम्मित करता हूँ कि यह नवोदीत कलाकारों के साथ यह फिल्म भी अच्छी चले प्रजी के साथ काम करने का बहुत अच्छा अनभाव रहता है काफी कुछ सीखने को मिलता है अच्छी तरह हमारे निर्माता बता पाएंगे उनकी पहली फिल्म निर्माता महुद है कि अनको भी मैशुब कामना यह देता हूँ इस फिल्म के लिए अब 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 मेरेज के साथ है बहुत सपोर्ट करता हूँ और लब मेरेज यह होनी ही चाहिए वही चोटी थी पुरानी गिसी पिटी बात है कि लब मेरेज में पहले लब हो जाता है बाद में शादी होती है और अरेंज मेरेज में पहले शादी हो जाती है बाद में लब होता है हमारी तो लब मेरेज देगे है किन मेरेज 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 में अपने परिवार को फिल्म में कभी नहीं लाता आप मुझे कभी फेसबुक पर फोटो तो नहीं देखिए हूँ नहीं कभी फेसबुक पर आपने पोटो नहीं देखिया परिवार को और फिल्म लाइन को दोनों को यहां अपना एक अलग परिवार है और यहां का परिवार है उसके बारे में जो भी पूछिए मैं बताने को तयार हूं मेरी मैडम बनारस में ही रहती हैं मेरे दो बेटे हैं अपने इसके रहर हैं जी वैसे तो मैं चार पांच बिग बॉस के सीजन के बाद धीरे धीरे देखना कम कर दिया क्योंकि मैं अपनी बात कहूं तो मुझे बहुत घणिया लग रहा है वह मैंने क ישारी जी के करफे मज़ा नहीं आ रहा एक तो जाने पेशाने चेहरे नहीं है पहले जो गंभीरता रहती थी बिग बॉस में वह बिल्कुल नहीं है मैं बिल्कुल पसंद नहीं करता है कर दिया अपील कर दिया वोट दे दिया अपील कर दिया और क्यों नहीं करूंगा अपने बीच के बच्चा है तो क्यों नहीं करूंगा उसके लिए भाई हमारे बोजपूरी समाज के जुड़ा हुआ है वो गया है तो उसके लिए अपील है और आगे इस बार तो जी मतब कॉमिनेशन उनका होता है यह मैं अपील करता हूं सारे लोगों को कहना क्या मैंने इतनी बात कह दी बहुत सीनियर हैं राश्टी पुरस्कार विजेता हैं और हमको बहुत कुछ सीखने को मिलता है क्योंकि उस दौर के बहुत कम निर्देशक बचे हैं जो इस जंक पर काम करते हैं उत्में प्रशन जी हैं जो लगातार फिल्म में बना रहे हैं कौन मुझे कुछ आता ही नहीं अगर मुझे यहां से वापर भेद दिया जाएकर तो मैं कुछ करी नहीं सकता आप तो नहीं रोल में लगता हूं तो आप जो दीजे करूंगा मुझे अच्छा लगता है शुरू से मैं जनसंग में बच्पन से काम कर रहा हूं विचातार जोटी एक जुटता जोटी है इतना बड़ा संगटन और किसी पार्टी का हो तो बताइए जो एकदम रमीन से शुरू हो कि आज आस्मान तक पहुंच किया हो जितने लोग मेंब बड़ता है आरसेस का काम करने का डंग है सबका अच्छा लगता है कोई कुछ भी कहें अपना अपना अपनी अपनी सोच है यह भाई दिल में इतनी हैं कि नाम एक दो का भूल भी जाओ तो बुरा मदमानी है अभी विजेता की डविंग करनी है अभी वह एक विवह ऐसा भी दिल का रिष्टा और अभी बंसी बिर्जू कंप्लीट की है जुग जुग जीयो मेरे लाल बहुत सी दिल में है और संजय स्टार प्रशारक हम लोगों के संजय भूशन जी की शादी है 23 नौवंबर को पट 24 को गई है पता नहीं हमको तो उन्हें बदल गई रिलीजिंग डेट थी क्या की आगे पड़ गई चलिए 24 को ही है जब भी है तो मेरी हार्दी शुप कामनाय है और मैं बहुत-बहुत राही वैसे भी मिले की बढ़े-बड़े स्टार लोग जाएंगे मैं फासा हूं इसलिए इनको आप लोगों के माध्यम से बढ़ाई दे रहा हूं और शमा भी मांग दे रहा हूं कि मैं नहीं आ पा रहा हूं इनके नाम राशी है संजय श्रिवास्तो जी उनकी एक फिल्म म संजय ची के लिए तो मैं चला जाओंगा संजय जी कि रही है आप सब लुए कि मेरा नमस्कार जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं तो मा का ही रोल करती हूं तो इसमें भी मदर का ही रोल प्लेकर रही हूं और बहुत ही अच्छा लग रहा है यहां पर अब्रजी के साथ काम करते हुए इस फिल्म के जो हमारी महिला प्रेदूसर है प्रगती सिन्हा जी तो मैं उनको बहुत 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 शुक्ताम नहीं देना चाहूंगी और बहुत ही अच्छा लगा कि एक महिला प्रेदूसर आ रही हमारी इंड़स्टी में और हा अब्रजी का अशिरवाद मिला और मैं आज यहां पे हूँ तो इसमें भी अब्रजी सर दो बच्चो को मौका दे रहे हैं एक है जो हमारे हीरो है भरत कांडी और जोया खान जो हमारी हीरोईन है इस प्रिम के तो मैं भरत जी की मजर का रोह कर देंगी और अप्रेदी को बह करना चाहूंगी हमारी एक रिम बहुत बढ़ी हीट हो और आप सबसे इन कहना चाहूंगी कि एक रिम जब भी रिलीज हो तो आप सब जरूर देखने है जी बहुत ही त्यारा बच्चा है भरत कांडी जो हमारा हीरो है इतना क्यूप है और इतना मतलब सेंसकारिक लग रहा है लड़का अब भी जर्ज के साथ सीन हुआ है मेरा और इतना अच्छा बोल पारा है भोजपुरी तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और ये भी बहुत अच्छी बात है कि मतलब बाज्टी को हरियाना से यह बच्चा आया है हमारे अंदुस्टी में, भारत बाब। को बहुत बहुत शुभ कामनाय gem razня कि यह रह संदू करूंगे जी बिल्कुल जैसे कि जबी भी ब्रजी फिल्म बनाते हैं तो मुझे जरूर याद करते हैं तो इसके लिए मैं फिर एक बार ब्रजी को बहुत बहुत थैंक्यू बोलूँगी कि यह हमेशा मुझे याद किया हाँ मतलब डेट के वज़े सा अगर कभी उपर नीचे हो गया तो अलग बात है और मैं भी चाहती हूँ कि सारी चीजों को अलग करते हुए मैं सबसे पहले ब्रजी के साथ काम करूँ यह जब सुनाएं सर मुझे तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मुझे बताएं कि यह एकदम टीनेजर मतलब बच्चों की कहानी है तो मैं कहानी अभी आप लोगों को नहीं बताऊंगी इसके लिए आपको थेटर तक जाना होगा मतलब यह फिल्म जब रिलीज होगी तो आप देखीगा कि कितना नया पन्य इसक्रीम है